बस एक चीज आजमा लेना दोस्तों, अगर आपके दांतों में कैविटी की समस्या है, आप इस समस्या से परेशान हैं, तो आपकी जो समस्या है वो एकदम ठीक होने लगेगी। कैविटी के बहुत सारे कारण होते हैं दोस्तों। कैविटी सबसे पहले तो आपको बताती हूँ कैविटी बोलते किसको है। मुंह में मौजूद एसिड के कारण दांतों के जो इनेमल होते हैं ना, वो खोखले होने लगते हैं। इसी कारण से आपके मुंह में जो है कैविटी का निर्माण हो जाता है। मुंह में मौजूद बैक्टीरिया दांतों की सतह पर जमा होने लगते हैं। जैसे आप देख रहे हैं ना, दांतों पे पीला पीला सा काला काला सा जमा होने लगा है, तो ये जमा होने लगता है। प्लाक में मौजूद बैक्टीरिया खाने में मौजूद शुगर एवं कार्बोहाइड्रेट्स को अम्ल में परिवर्तित कर देता है, यानी कि बदल देता है। इसी के कारण आपके दांतों में कैविटी लगना शुरू हो जाती है और धीरे-धीरे आपके दांतों में हल्के हल्के से होल होने लगते हैं, जो आगे चल के बड़े दर्द का कारण बन जाते हैं। आपके दांतों में प्लाक जमा ना हो और कैविटी का निर्माण ना हो, इसके लिए आपको मैं यहाँ पे घरेलू उपाय बता रही हूँ। सिर्फ आप ये एक चीज लाकर अगर ये उपाय कर लेते हैं तो आपको कभी भी ये समस्या नहीं होने वाली है। और अभी जो समस्या आपको हो भी रही है तो भी आप इसे आजमा सकते हो। उसके लिए भी मैं यहाँ पे आपको दो नुस्खे बताने वाली हूँ, जिनमें से कोई भी एक नुस्खा आजमा कर आप समस्या से छुटकारा पा सकते हो। तो इसमें हमने क्या सामग्री बाहर से लेकर आनी है, सबसे पहले तो वो देख लेते हैं। सामग्री कोई बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है दोस्तों। आप अगर 20-30 रुपए की एक बार लाकर आजमाना चाहते हैं तो इतने में ही ये आ जाएगी। इससे ज़्यादा आपको जो है पैसा नहीं डालना है, इतनी लाकर आप आजमा सकते हो। तो ये हमारे पास है दोस्तों भृंगराज का पाउडर। भृंगराज आप जानते होंगे बालों के लिए इसका बहुत ज़्यादा जो है इस्तेमाल किया जाता है और आयुर्वेद में भी इसका बहुत महत्व होता है। लेकिन बालों के अलावा ये जो है ना बहुत सारी बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। इनका जो तरीका है वो अलग-अलग रहता है। तो आपको इस्तेमाल किस तरीके से करना है इसको, आपके घर में अगर सरसों का तेल रखा है ना तो आप रखा हुआ ले लें, नहीं तो आप छोटी बोतल बाजार से लेकर आ जाएं। इसके लिए आपको सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करना है। एक छोटा चम्मच आपको जो है यहाँ पे सरसों का तेल ले लेना है और उसमें आप बिल्कुल चार से पाँच चुटकी यानी कि पिंच इसके अंदर आप ये पाउडर डाल लें। चौथाई चम्मच तक आप जो है डाल सकते हो। इतना डालने के बाद में आपको ये मिश्रण इस तरीके का बनाना है और इसमें आपको कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ क्योंकि सरसों का तेल तो घरों में रहता ही है। आपको भृंगराज का जो पाउडर आता है वो लेकर आ जाना है, या फिर आप साबुत ले आए, सूखी जो है जड़ी बूटियों की दुकान पर मिल जाती है, और घर में पाउडर बना ले और उसको छान ले, फिर आप इस्तेमाल करें। बस ये इतना पतला होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब इसको बनाने के बाद में ये मिश्रण और आप क्या करेंगे, एक तो आप अगर आपके मसूड़ों में दिक्कत है ना बहुत ज़्यादा, तो आप क्या है शुरुआत में दस पंद्रह दिन आपकी जो उंगली है ना इसकी सहायता से आपको मसाज कर लेनी है, दांतों पे भी मसूड़ों पे भी। और अगर आप देख रहे हैं अंदर के जो दांत होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा समस्या है, तो वहाँ पे जो है हमारी उंगली अच्छे से नहीं पहुँचती है, तो आप जो है इसको अपना जो ब्रश है टूथब्रश उससे भी कर सकते हो। बिल्कुल आपको ये रेगुलर करना है, जब भी आप आजमाने लगेंगे ना तो कम से कम दो से तीन महीने रेगुलर करना। आप जैसे मैंने बताया पचास ग्राम भृंगराज का पाउडर ले आए तो इतना ही काफ़ी हो जाएगा, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लगता है, थोड़ा सा आपको लेना है। इस उपाय को आप दिन में दो बार करना, एक तो आप सुबह कर लेना और दूसरा आप रात में जब आपका खाना पीना सब हो जाए उसके बाद में आप जो है अच्छे से ब्रश करते हैं ना सोने से पहले, तो उस समय आपको ये कर लेना है। और फिर आप नॉर्मल हल्के गुनगुने पानी से कुल्ला कर लें। इसके बाद में करने के बाद में रात में आपको खाना पीना कुछ नहीं है, सुबह तक आप मुंह को अच्छे से साफ रहने दें, खाली रहने दें, तो आपके मुंह में जो भी बैक्टीरिया पनपा हुआ है, कैविटी की समस्या है, वो जड़ से ठीक होने लग जाएगी। दोस्तों आप देखेंगे कुछ ही दिन में आपके मसूड़े भी फूले हुए हैं वो भी ठीक हो जाएंगे और कैविटी की समस्या भी। ये समस्या थी कैविटी वालों के लिए। अब जिनके सिर्फ मसूड़े फूले हुए हैं और दांतों में प्लार्क या कैविटी नहीं है तो उनको ये नुस्खा आजमा लेना है। इसके लिए आपको बाहर से कुछ नहीं लाना है, घर में रखी हुई चीज़ें ही आपको ले लेनी है। जैसे रोज़ाना आप करेंगे ना तो आप इसी तरीके से बनाना जैसे मैं बना रही हूँ। आप अपनी हथेली पे रख लेना, तीन चार चुटकी आपको हल्दी पाउडर ले लेना है जिससे आप सब्जी बनाते हैं अपने घर में रखी हुई है, और इसके अंदर आपको एक पिंच नमक डाल लेना है। ये जो नमक है ना दोस्तों, ये हल्का सा दरदरा सा मोटा है, तो आप थोड़ा सा नमक अलग से बारीक करके रख लेना और बारीक नमक का इस्तेमाल करना। मैं यहाँ पे सिर्फ आपको दिखा रही हूँ, साथ साथ आपको बता रही हूँ आपको किस तरीके का नमक लेना है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। बारीक नमक लेना एकदम, उसको थोड़ा सा आप अलग से पीस के रख लेना डब्बे में और रोज़ाना उसी का इस्तेमाल करना। ये डाल लिया हमने। अब इसके साथ में आपको आधा चम्मच के जितना डालना है सरसों का तेल। इस नुस्खे में दोनों में ही आपको सिर्फ सरसों के तेल का इस्तेमाल करना है, दूसरा तेल आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना। ये नुस्खा भी आप एक बार तो आपको करना ही करना है। अगर आपके दांतों के मसूड़े ज़्यादा फूले हुए हैं ना, आपको खून आने लगा है, मसूड़े फूले हुए हैं, दुखते हैं, बाई बादी भरी हुई है, तो आप इसे दो टाइम करना। जैसे मैंने बताया, एक सुबह के टाइम कर लेना और दूसरा आप रात को सोने से पहले एकदम खाना पीना आपका सब हो जाए, जिसके बाद में आपको खाना पीना नहीं है, फिर आप ये कर लेना और सुबह तक अपने मुंह को साफ रखना। आप देखेंगे थोड़े ही दिनों में आपके फूले हुए मसूड़े बिना दवाई के, किसी भी तरह की दवाई नहीं ली आपने, ये नुस्खा आजमाया है तो ही ठीक होने लग जाएंगे दोस्तों। लेकिन ऐसा नहीं कि एक दिन में, दो दिन में, सप्ताह भर में नहीं, कम से कम दो से तीन महीने लगातार आजमाना आप इसे और फिर आप देखना इसका कितना बड़ा फ़ायदा आपको मिलता है दोस्तों। अगर किसी के दांतों में होल बड़े हो गए हैं, दांत हिलने लगे हैं, दांतों के टुकड़े टूटने लगे हैं, तो उनको अगर ये कंडीशन है ना दोस्तों, तो आपको डॉक्टर की राय ज़रूर लेनी चाहिए, नहीं तो आगे चल के दांत बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे, गिर सकते हैं। तो इन समस्याओं से बचने के लिए अगर आपको समस्या ज़्यादा है तो आप डॉक्टर की राय ले लेना, डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाएंगे तो आपके दांत सही हो जाएंगे, नहीं तो आगे चल के ज़्यादा समस्या हो जाती है। ये नुस्खा भी आपको लगातार, दोनों जो नुस्खे मैंने बताए हैं, एक कैविटी के लिए बताया है, दूसरा फूले हुए मसूड़ों के लिए, दोनों ही आप आजमाने लगेंगे तो कंटिन्यू दो से तीन महीने आजमाना। और अगर आपको लगता है फ़ायदा बहुत बढ़िया हो रहा है इससे, तो आप ये नुस्खा सप्ताह में दो से तीन बार रेगुलर कर सकते हैं, क्योंकि जिनको दांतों में समस्याएं होने लग जाती है ना, वो समस्याएं थोड़ा सा मीठा खाएंगे तभी उभर के आ सकती है। या कई बार क्या होता है, कई जन लापरवाही कर जाते हैं, शाम को ब्रश नहीं करते हैं, कुल्ला नहीं करते हैं अच्छे से, दांतों में खाना फंसा हुआ रहता है, तो उनको ये समस्याएं बार बार होती रहती हैं। तो आपको जो है ना, जब भी लगे ऐसी समस्या हो रही है तो आपको ये आजमाना शुरू कर लेना। अब आप सोच रहे होंगे कि ये नुस्खा आजमाएंगे तो क्या हमें ब्रश नहीं करना है, तो ऐसा नहीं है। आप सुबह उठकर ब्रश कर सकते हो, कुछ भी खाने पीने के बाद में, जैसे आपका खाना वगैरह हो जाए उसके बाद में ये आजमा ले, जैसे दो चार घंटे के लिए आपका मुंह खाली रहेगा तो आप इसे कर सकते हो। ब्रश भी आप कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते हो, लेकिन जिनको समस्या है, मैंने बताया है ये नुस्खा, तो आप दिन में एक से दो बार ज़रूर आजमाना, आपकी समस्या एकदम ठीक होने लगेगी दोस्तों। और इस नुस्खे को जैसे नमक हल्दी वाला नुस्खा है ना, सरसों का तेल डाल के, अगर आप अपने बच्चों को भी करवाते हैं ना तो उनके दांतों में कभी समस्याएं नहीं आएंगी। बच्चों के लिए आप सिर्फ थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा तेल डालकर, नमक कभी कभार हल्का सा डालना, बहुत ज़्यादा मात्रा में डालने की ज़रूरत नहीं, तो आजमा सकते हैं। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।